नमस्कार, मैं हूँ ज्योतिष कुमार, TIGGA चैनल में आप सबका स्वागत है। ये सवाल है दोस्तों, देख लीजिए, एक हेक्टेयर में कितना बिस्सा, काठा, बिस्वा होता है? हमारे इस चैनल में बताया गया है, फिर भी सवाल है तो पुनः देख लीजिए। इसको जानने से पहले काठा, बिस्सा, बिस्वा को समझ लीजिए। एक हाथ बराबर 18 इंच होता है, इसके बराबर एक दशमलव पांच फीट यानी कि डेढ़ फीट। और लग्गी, लग्गी बराबर साढ़े पांच हाथ और साढ़े पांच हाथ बराबर आठ दशमलव दो पांच फीट होता है। इसके बराबर निन्यानवे इंच होता है, निन्यानवे इंच ये स्टैंडर्ड है। और लग्गी बराबर चार हाथ और इसके बराबर छह फीट होता है। इस तरह लग्गी का मान अलग-अलग होने से काठा, बिस्सा, बिस्वा का मान भी अलग-अलग होगा। इस तरह निकाल लीजिएगा। आप अपना लग्गी को तो जानना ही पड़ेगा, उसको आप समझ लीजिए अपने लग्गी को और इस तरह से कैलकुलेट कीजिएगा। देख लीजिए, धूर निकालिए सबसे पहले। एक धूर, एक धूर बराबर लग्गी वर्ग या गट्ठा वर्ग, लग्गी वर्ग, तो यहां हम लोग आठ दशमलव दो पांच फीट से लेंगे। तो एक धूर बराबर, एक धूर बराबर आठ दशमलव दो पांच गुणे आठ दशमलव दो पांच बराबर, इसको कई वीडियो में बताया गया है, एक ही वीडियो में समझ में नहीं आएगा तो हमारे चैनल के सभी वीडियो को देखते रहिए, आसानी से जानेंगे। इसको गुणा करने पर अड़सठ दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव वर्ग फीट होता है एक धूर बराबर। इसी तरह धूर का मान निकालिएगा, चाहे लग्गी जितना भी हो उसका लग्गी वर्ग कर दीजिएगा। अब यहां पर इसे समझ लीजिए कि एक बिस्सा, एक बिस्सा बराबर या काठा बराबर, इसी तरह निकालिएगा, एक बिस्सा बराबर बीस धूर होता है, या एक काठा बराबर बीस धूर, या एक बिस्वा बराबर बीस धूर। तो आप गुणा कर लीजिए बीस गुणे अड़सठ दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच वर्ग फीट, वर्ग फीट होता है। ये स्टैंडर्ड है। अब हम लोग जानते हैं एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फीट होता है, वर्ग फीट। ये इंपेरियल सिस्टम है, इसका उपयोग कई देशों में होता है।
अब हम जानेंगे एक हेक्टेयर में कितना बिस्सा। इसको जानने के लिए इसे तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच से भाग कर दीजिए, बराबर ये अस्सी बिस्सा होगा। इसी तरह अपने यहाँ के लग्गी से निकालिए काठा, बिस्वा का मान आसानी से निकल आएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।